A very good noon to each and every one of you. I am Richa Sharma and you are watching Parcham. आज है ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च और आज के daily current affair सेशन हमको करने हैं डिस्कस। आज की अगर तिथि देखें national calendar of India Shaka calendar के हिसाब से, सो फागुन महीना है, शुक्ल पक्ष है, चांद पूरा ऑलमोस्ट बढ़ चुका है क्योंकि आज चतुर्दशी है। दिन की शुरुआत त्रयोदशी से हुई थी, अब चतुर्दशी आ चुकी है। और जिन बच्चों को नहीं पता मैम ये रोज़ क्यों बताते हो, ये इसलिए बताती हूँ क्योंकि देखिए कल है पूर्णिमा। कल कौन सा त्यौहार है भारत के अंदर? होली। होली कब आता है? होली आता है फागुन महीने के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को। तो जब एग्जामिनर कभी पूछेगा ना तो रटने नहीं पड़ेंगे, रोज़ आपको मैं महीने तिथि ये सब बताती हूँ ताकि आपको थोड़ी अंडरस्टैंडिंग इंडियन कैलेंडर की आ सके। ठीक है, चलिए जी अब आज की पढ़ाई स्टार्ट करें। उससे पहले कल जो मैंने आपसे Question of the Day पूछा था वो डिस्कस कर लेते हैं। I had asked you who has been selected for Sangeet Kalanidhi award of Music Academy for 2024। Music Academy जो चेन्नई के अंदर है वो कर्नाटिक म्यूजिक के अंदर one of the highest award देती है जिसको संगीत कलानिधि कहा जाता है। और वो किसको इस बार कॉन्फर किया गया है, किसका नाम अनाउंस कर दिया गया है? I had asked you, right answer is T M Krishna. सबने सही आंसर दिया। अब सेशन के बीच में भी मैंने आपसे कुछ क्वेश्चन किए थे, तो रैंडमली मैंने आज रोनित ठाकुर जी का रिस्पॉन्स पिक किया है। पहला क्वेश्चन, साहित्य कल अकादमी अवार्ड कितनी भाषाओं में दिया जाता है, मैंने आपसे पूछा था। So right answer is 24 different languages. Jnanpith पुरस्कार जो होता है, ज्ञानपीठ या जिसको हम इंग्लिश में जी एन ए ज्ञा ऐसे जी एन ए एन लिखते हैं ना, लेकिन इसको ज्ञानपीठ पढ़ते हैं। सो ज्ञानपीठ अवार्ड दिया जाता है 23 इंडियन लैंग्वेजेस के अंदर, 23 लैंग्वेजेस जो 22 जिसमें से शेड्यूल 8 में शामिल हैं प्लस इंग्लिश। और साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया जाता है 24 लैंग्वेजेस के अंदर। ध्यान रखिएगा इन दोनों के। सरस्वती सम्मान भी हमने बात की थी, वो 22 लैंग्वेजेस में दिया जाता है। एग्जामिनर पूछता है ये सारी चीज़ें, इसलिए बार बार रिपीट करके मैं क्वेश्चन कहीं ना कहीं आपसे पूछती रहती हूँ। सो 22 लैंग्वेजेस जो 8 शेड्यूल में है प्लस इंग्लिश और राजस्थानी, इन 24 भाषाओं में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया जाता है। देन मैंने आपसे पूछा था यूनेस्को इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज कितनी है इंडिया से लिस्टेड। आंसर इज 15, 14 नहीं है। मैक्सिमम बच्चों ने 15 बोला, कुछ एक ने 14 लिखा था, 15 है। और लास्ट जो एडिशन हुआ है गरबा 2023 में लिस्ट हुआ है इसके अंदर। ठीक है। Then I had asked you Royal Challengers Bengaluru, हाँ बैंगलोर नहीं अब इनका नाम, ठीक है, आरसीबी रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु नाम चेंज हो चुका है। सो, इन्होंने डब्ल्यूपीएल ट्रॉफी जीती थी, बिल्कुल ठीक है। किसको हराया? दिल्ली कैपिटल्स को हराया था। कहाँ हुआ ये फिनाले? अरुण जेटली स्टेडियम, जिसका पुराना नाम फिरोज शाह कोटला स्टेडियम था, और ये दिल्ली के अंदर है। और ये टी एम कृष्णा जी तो हमने देख ही लिए, ठीक है। चलिए अच्छा, कल मैंने आपसे, I am so sorry, SCO members के ऊपर भी बात की थी ना, तो एससीओ मेंबर्स 8 नहीं है, एक ईरान भी 2023 के अंदर ऐड हुआ था। सो टोटल कितने मेंबर्स हैं एससीओ यानी शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के अंदर? 9 मेंबर्स हैं। ठीक है जी, इसका भी ध्यान रख लीजिएगा। चलिए, अब जिन बच्चों ने नया स्टार्ट किया है current affairs यहाँ से फॉलो करना, उनको मैं बता दूं, जो भी आप डेली यहाँ से पढ़ोगे उसका PDF आपको अवेलेबल करवाया जाता है, इंग्लिश में अलग, हिंदी में अलग। कहाँ से एक्सेस कर सकते हो? parcham की ऐप है, अगर वो आपने डाउनलोड कर रखी है, स्टोर सेक्शन में फ्री मटीरियल सेक्शन में जाइएगा, काफ़ी सारी चीज़ें आपको वहाँ मिलती हैं। ये तो मिलता ही है, द हिंदू की डेली वोकैब आती है, डेली static gk की प्रैक्टिस क्विजेज वहाँ पर आती हैं। ओके, नहीं तो आप parcham के टेलीग्राम चैनल से भी एक्सेस कर सकते हो, और parcham के टेलीग्राम पे भी बहुत सारे क्विजेज वगैरह आपको दी जाती हैं, तो यहाँ भी आपको मिल जाता है। अगर आपको वीकली और monthly current affair मैगजीन चाहिए तो फिर वेबसाइट पे जाना पड़ेगा parcham classes dot in के ऊपर। ठीक है, जैसे फरवरी की मंथली मैगजीन है, या फिर सवाल ई बुक आपको चाहिए हर महीने की, जिसमें एमसीक्यूज प्लस एक्सप्लेनेशन मिलता है, इसके अंदर आपको पूरी मैगजीन फॉर्मेट में कैटेगरी वाइज न्यूज़ मिलती है। तो ये सब कहाँ मिलेगा? Parcham classes dot in. Subscriptions चाहिए अगर, तो उसके लिए फिर आप ऐप पे जाइए, सब्सक्रिप्शन और कोर्सेज ऐप पे मिलते हैं, इंडिविजुअल PDF वेबसाइट पे मिलती है। सीए सब्सक्रिप्शन है, PDF सब्सक्रिप्शन है, ये सब आप चेकआउट कर सकते हो और अगर यूजफुल लगता है ले सकते हो। कोई भी क्वेरी कंसर्न है तो हेल्पलाइन नंबर है, ईमेल एड्रेस है, ऐप चैट है, वहाँ पे आप कांटेक्ट कीजिए। ठीक है, कमेंट सेक्शन में यूजुअली वीडियो रिलेटेड अगर आपके क्वेरी कंसर्न है वो लिखा करो। अगर कोई भी परचेज किया है या परचेज करना है तो उससे related helpline number, email ID, PDF related तो ईमेल पे ही लिखा करो, जल्दी रेजोल्यूशन मिलेगा। ठीक है जी, चलिए अब शुरू करते हैं आज की कहानी। सो, आज ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च को हम शहीद दिवस मनाते हैं। सो, तीन ऐसे सपूत रहे इंडिया के जिन्होंने शहादत दी थी आज के दिन, और इसीलिए मार्टर्स डे या शहीद दिवस के तौर पे आज को ऑब्जर्व किया जाता है ट्वेंटी थर्ड मार्च को। श्रद्धांजलि किन तीन लोगों को आप देख रहे हो? भगत सिंह, राजगुरु एंड सुखदेव जी की आप यहाँ पे पिक्चर देख रहे हो। सो शहीद दिवस या मार्टर्स डे या सर्वोदय दिवस या सर्वोदय डे की तरह भी इस तारीख को ऑब्जर्व किया जाता है। क्या पूरे साल हम एक ही बार मार्टर्स डे मनाते हैं? नहीं, ऐसा नहीं है, कई बार ओकेजन पे मनाया जाता है, लेकिन प्रोमिनेंट दो तारीख है। एक तो है ट्वेंटी थर्ड मार्च और दूसरा कौन सा है? थर्टीएथ जनवरी। कब? जब गांधी जी ने अपने प्राण त्यागे थे, when Gandhi ji passed away, right. तो थर्टीएथ जनवरी को और ट्वेंटी थर्ड मार्च को मुख्य रूप से मार्टर्स डे मनाया जाता है, शहीद दिवस। बाकी भी बीच बीच में ऑब्जर्व कर लिए जाते हैं। तो भगत सिंह, सुखदेव थापर और शिवराम राजगुरु जी को इस दिन हैंग किया था ब्रिटिश सरकार ने 1931 में, और इसलिए हम शहीद दिवस मनाते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे।
आज यानी ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च को एक और इंपॉर्टेंट डे आता है, इंटरनेशनल डोमेन का है और इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वर्ल्ड मीट्रोलॉजिकल डे। मीट्रोलॉजी मौसम से रिलेटेड होती है, क्लाइमेट, वेदर, है ना, सो मीट्रोलॉजिकल डे है ये। वर्ल्ड मीटीरियोलॉजिकल डे कब पड़ता है? 23 मार्च। देखो जब 23 मार्च को सुखदेव, राजगुरु, भगत सिंह जी को हैंग किया गया था, मौसम ही बदल गया था, पूरे देश के अंदर जोश का मौसम आ गया था कि नहीं अब तो हमें इंडिपेंडेंस चाहिए। तो मौसम को यानी मीट्रोलॉजी को जोड़ लीजिए, स्टडी ऑफ जो वेदर फिनोमिनन्स क्लाइमेट होते हैं उनको मीट्रोलॉजी कहा जाता है, लेकिन हम एसोसिएट करने के लिए ऐसे कर सकते हैं। तो दोनों दिन एक साथ याद हो जाएंगे। 23 मार्च 1950 को वर्ल्ड मीट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन जो है वो एग्जिस्टेंस में आई थी, यानी गठित की गई थी। ये यूनाइटेड नेशन की एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है। यूनाइटेड नेशन के कुछ अपने कोर डिपार्टमेंट्स होते हैं, फिर कुछ बाहर की एजेंसीज होती हैं जिनके साथ में मिलकर के यूनाइटेड नेशन काम करता है। उनमें से एक वर्ल्ड मीट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है, स्पेशलाइज्ड एजेंसी है, यानी स्पेशली मौसम से रिलेटेड सारे काम देखती है। थीम क्या है भाई इसकी? इंपॉर्टेंट डे है इसलिए थीम भी याद रखनी है। At the front line of climate action, climate action की बिल्कुल फ्रंट लाइन पे, ठीक है। सो हमें एकदम फ्रंट लाइन पे रहना है क्लाइमेट एक्शन की, ऐसे थोड़ा सा पिक्चराइज करके थीम याद रखेंगे। अब ये जो क्लाइमेट रिलेटेड पॉइंट है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में कौन से नंबर पे आता है? 13 नंबर पे। क्लाइमेट ना तेरा है ना मेरा है, अगर एक जगह ग्लोबल वार्मिंग होगी तो पूरे ग्लोब को अफेक्ट करेगी, तेरा मेरा नहीं चलेगा मीट्रोलॉजी के या क्लाइमेट के केस में, ऐसे याद रखिएगा। टोटल 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में से थर्टींथ नंबर पे आता है take urgent action to combat climate change and its impact, climate change वाला पॉइंट, ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया। चलिए <clears throat> अब क्योंकि हमने वर्ल्ड मीट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन का मेंशन देखा है, इसके बारे में देख लेते हैं। Like I told you, specialise agency है यूएन की, 23 मार्च 1950 को बनी थी, इसीलिए ये दिन इस तारीख को मनाते हैं। जिनीवा स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर्ड है, like most of the organisations are. और इसके जो हेड है, सेक्रेटरी जनरल की जो पोजीशन होती है ना, वो डब्ल्यू एम ओ की हेड पोजीशन होती है। उस पर कौन है? Celeste Saulo, Celeste Saulo. So climate भी थोड़ा धरती के ऊपर का है, और सिलेस्ट यानी सिलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स, तारे टिमटिमाते हैं जो, वो भी थोड़े से आउटर स्पेस की कहानी है। तो सिलेस्ट से आप ऐसे कुछ नहीं तो अच्छा क्लाइमेट है सोलो <laughs> अच्छा क्लाइमेट है सोलो, ऐसे भी कर सकते हो। सो सिलेस्ट सोलो याद रखिएगा। चलिए जी, अब आते हैं थोड़ा नेशनल डोमेन की न्यूज़ के ऊपर। और उससे पहले एक और चीज़ मैं आपको बता देती हूँ, बिकॉज अब तक काफ़ी सारे बच्चे लाइव चैट में जुड़ चुके होंगे, प्रीमियर हो रहा है ये सेशन। सो आज है ट्वेंटी थर्ड, कल है होली पर्व, है ना, होलिका दहन होगा कल। तो कल तो आपकी क्लासेस, कल क्या है, संडे है, राइट। तो संडे को आपका वीकली सेशन आएगा।
तो सुबह, सुबह नहीं सॉरी, दिन में 12 बजे आपका वीकली रिवीजन पायल मैम लेंगी, पूरे हफ्ते का जो Current Affairs हमने पढ़ा है उसका। और शाम को 7 बजे बैंकिंग Current Affairs आता है वैसे आपका, तो हम उसको शाम को ना रख के 4 बजे वाले स्लॉट में रखवा देंगे, ताकि शाम को होलिका दहन के टाइम आप सब फ्री रहें, आपको पढ़ना नहीं पड़े, हमको कमेंट वगैरह देखने नहीं पड़े। सो कल 12 बजे और 4 बजे दोनों वीकली सेशंस आएंगे। 12 बजे वाला सभी के लिए है, 4 बजे वाला खास तौर पे बैंकिंग स्टूडेंट्स के लिए है, ठीक है, ओके। और मंडे जिस दिन होली खेली जाएगी उस दिन कोई क्लास नहीं होगी। मैं क्लास लाऊं भी तो आपने देखना नहीं, और मैं भी क्यों लाऊं, मैं भी होली खेलूंगी। सो मंडे को कोई क्लास नहीं होने वाली है। Monday will be a complete off for all the sessions. अब हम ट्यूसडे को मिलेंगे, ठीक है जी, ओके। <clears throat> चलिए चलिए, ऑल राइट। सो पीएम मोदी जी के दौरे से रिलेटेड न्यूज़ पे आ जाते हैं। पीएम मोदी जी अभी एक दिन के भूटान दौरे पे गए थे और उससे रिलेटेड क्या न्यूज़ है, let us see. So PM Modi visited Bhutan for a 24 hour state visit. State का मतलब यहाँ पे कंट्री से होता है, ठीक है, इंटरनेशनल डोमेन के अंदर स्टेट मतलब कंट्री। तो वहाँ पे उन्होंने mother and child hospital Thimphu में इनॉग्रेट किया, जो कि इंडिया की फंडिंग सपोर्ट से बन रहा है। उसी के साथ साथ अभी भूटान में थर्टींथ फाइव ईयर प्लान पूरा प्लानिंग का काम चल रहा है और उसमें इंडिया से क्या क्या सपोर्ट एक्सपेक्ट किया जा रहा है उसका डिस्कशन भी इंडिया से करना था और इसके लिए पीएम मोदी वहां पहुंचे थे। सो, हमसे जो भी डेवलपमेंट असिस्टेंस उनको चाहिए वो बताएंगे, हम जो भी हमारी तरफ से कर सकते हैं। एक new Gelephu mindfulness city plan चल रही है जो कि सदर्न साइड ऑफ भूटान में होगी, असम के आसपास आएगी, उसके ऊपर भी चर्चा होनी थी। लास्ट टाइम भी जब फाइव ईयर प्लान डिसाइड हो रहे थे, ट्वेल्व फाइव ईयर प्लान, तो भी इंडिया की तरफ से काफ़ी हेल्प हुई थी। हमने करीब 5000 करोड़ की फंडिंग असिस्टेंस वहाँ पे दिया था, जो कि भूटान को जितनी भी फॉरेन फंडिंग मिली है इस फाइव ईयर, पिछले फाइव ईयर प्लान में, उसमें 73% इंडिया की तरफ से है। तो इंडिया और भूटान के काफ़ी फ्रेंडली फ्रेंडली रिलेशंस हैं, हम काफ़ी सारी फंडिंग सपोर्ट उनको देते रहते हैं और अभी वाली जो विजिट है वो भी इसी रीज़न से रही। और इस विजिट का एक और रीज़न था, वो ये कि पीएम मोदी जी को रिसीव होना था भूटान का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड, जो कि उनको रिसीव हुआ। अब वो अवार्ड क्या है, नाम देखिए इस अवार्ड का, order of the Druk Gyalpo. Order of the Druk Gyalpo कौन से कंट्री का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है? सिविलियन यानी आम नागरिक को दिए जाने वाला, मिलिट्री से रिलेटेड नहीं है। तो वो order of the Druk Gyalpo है, पीएम मोदी जी को बेस्टो किया गया, भूटान का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड। ओके, और ये first foreign head of a government बने हैं जिनको ये अवार्ड मिला है, यानी कि किसी भी देश के सरकार के प्रमुख, फॉरेन गवर्नमेंट के हेड जिनको ये order of the Druk Gyalpo मिला है, वो पीएम मोदी बन गए हैं। ठीक है जी, किसने दिया? ये भूटान के किंग हैं जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक जी, इन्होंने ये बेस्टो किया। क्यों? क्योंकि इंडिया भूटान के रिलेशंस को और स्ट्रॉन्ग करने में पीएम मोदी जी ने अहम भूमिका निभाई। कोविड के टाइम भी हमने काफ़ी वैक्सीनेशन सपोर्ट भूटान को दिया था।
ठीक है, चलिए अगली खबर की तरफ रुख करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है कि एक कमेटी बनाई जाए जो कि ये देखेगी कि जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड एक चिड़िया है, अगर आपको पता हो, क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में आती है, ये बर्ड है, है ना, गोडावन इसको कहते हैं। राजस्थान के बच्चे, गुजरात के बच्चे तो पर्टिकुलरली जानते होंगे, राजस्थान में इसको गोडावन कहा जाता है, स्टेट बर्ड ऑफ राजस्थान है। गुजरात और राजस्थान में मुख्य रूप से पाई जाती है और ग्रासलैंड वाले एरियाज पर रहती है। सो, ये जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है और अभी जो सोलर पैनल के काम चल रहे हैं ना, राजस्थान गुजरात साइड में काफ़ी काम चल रहा है, नीचे सदर्न साइड में भी है, पर यहाँ पे क्योंकि इन बर्ड्स की पॉपुलेशन ज़्यादा है इसलिए ज़्यादा दिक्कत है। तो जब ये सोलर पैनल्स के काम चलते हैं तो वायरिंग वगैरह चलती है, तो वायरिंग के चलते इलेक्ट्रोक्यूशन होता है। ये बर्ड्स की हाइट थोड़ी ज़्यादा होती है तो जो सरफेस पे तार लगे होते हैं उनसे उलझ जाती हैं, नहीं तो ज़मीन के से थोड़े पास वाले जो तार हैं उनसे इलेक्ट्रोक्यूट हो जाती है, यानी बिजली का झटका लगता है और ये मर जाती हैं। इन बर्ड्स की ना आईज लेटरली होती हैं थोड़ी, तो सामने देख करके फटाफट से अपना डायरेक्शन चेंज नहीं कर पा रही होती हैं उड़ते टाइम, तो ये दिक्कत आती है। इसलिए 2021 के अंदर भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि भाई ये जो आपके जो भी वायर्स ऊपर दिख रहे हैं या तो इनको और ऊंचा कीजिए, इनकी पोजिशन इनकी लेवल से थोड़ा ऊंचा, नहीं तो इनको आप अंडरग्राउंड कीजिए। लेकिन उस पर काम इतनी तेज़ी से नहीं चल रहा था, इसलिए पीआईएल पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन दायर की एक व्यक्ति ने, और अब सुप्रीम कोर्ट ने ये डिसीजन दिया है कि 31 जुलाई तक, बाय 31 ऑफ जुलाई आप ये बताइए कि ये जो इलेक्ट्रोक्यूशन का काम है कितने लेवल तक पॉसिबल है या नहीं है, क्योंकि हमें सिर्फ बर्ड्स के बारे में नहीं सोचना, हमें तो ये भी सोचना है कि हमारा सोलर एनर्जी का जो प्रोजेक्ट है वो भी चलना चाहिए, because हमारी वो भी एक टारगेट है। तो कैसे इन दोनों पर्पजेस को हम बैलेंस आउट कर सकें, हमारे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की जानें भी बचें और हमारे सोलर प्रोजेक्ट्स भी, जो रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट्स हैं हमारे, वो भी नहीं रुकें। तो इन दोनों को कैसे हम बैलेंस आउट करें, ये स्टडी और आर एन डी करने के लिए, रिसर्च एंड डेवलपमेंट करने के लिए एक पैनल का निर्माण किया गया है, सुप्रीम कोर्ट ने यह आदेश दिया है। समझ में आ गई न्यूज़, अब पढ़ लेते हैं। सो न्यूज़ क्या है जी, Supreme Court forms expert panel to balance, ठीक है, बैलेंस करना है बस्टर्ड कंजर्वेशन को with sustainable energy goals, right. तो तीन जजेस की एक बेंच थी सुप्रीम कोर्ट की, जिसको हेड कौन कर रहे थे, हमारे डीवाई चंद्रचूड़ जी। सो, उन्होंने ये बोला कि एक कमेटी बनाई है जो कि बैलेंस करे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के प्रोटेक्शन कंजर्वेशन को और रिन्यूएबल एनर्जी भी हमारी जो जिस पे हमें बहुत तेज़ी से आगे बढ़ना है उसके प्रोजेक्ट्स भी हैम्पर नहीं होने चाहिए। तो ये क्यों किया गया, because बहुत फ्रीक्वेंट कोलिजन हो रहे थे हाई पावर्ड जो लाइंस होती हैं उनसे इन ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के, और गुजरात और राजस्थान में मेनली ये केसेस ज़्यादा देखे जा रहे थे। अब पैनल ने कहा है कि भाई पूरा कितना स्कोप है, हम कितना चेंज कर सकते हैं या फिर कुछ और तरीका सोचा जाएगा, तो उस पर स्टडी करनी है और थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई तक अपनी रिपोर्ट इस पैनल को देनी रहेगी। वाइल्ड लाइफ इंस्टीट्यूट के काफ़ी सारे लोग हैं इसके अंदर, सो जो भी एक्सपर्ट लोग हैं उनको इस कमेटी में डाला गया है।
अब ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की अगर हम बात करें तो इसका जूलॉजिकल नेम क्या है? Ardeotis nigroceps, Ardeotis nigriceps, not nigroceps, nigriceps. और ये मेजरली राजस्थान, गुजरात, फिर कुछ इलाके मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटका, आंध्रा में भी पाई जाती है, लेकिन मेजरली राजस्थान और गुजरात में पाई जाती है। And it is critically endangered as per IUCN। ये आप पूरा पोस्टर एक बार ध्यान से देख लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा इस बर्ड के बारे में सब। इसकी हंटिंग काफ़ी होती थी, जो डिफॉरेस्टेशन है उसकी वजह से इसका हैबिटेट लॉस बहुत हुआ, ग्रेजिंग जो हो जाती थी ग्रास लैंड के ऊपर, कैटल घास खा गई, अब ये बर्ड कहाँ रहे, तो ये सारे रीज़न तो थे ही, लेकिन इलेक्ट्रोक्यूशन भी एक बहुत बड़ा रीज़न बन के सामने आया है। ये स्टर्ड स्टेट बर्ड है राजस्थान की, इसको गोडावन के नाम से वहाँ पे बुलाया जाता है और क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, याद रखिएगा। आईयूसीएन कैटेगरी पूछ ली जाती है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में शेड्यूल वन का प्रोटेक्शन है इसको। इसी तरह से साइट्स में अपेंडिक्स वन का प्रोटेक्शन है, यानी हाईएस्ट डिग्री ऑफ प्रोटेक्शन इस स्पीशीज को मिला हुआ है। कन्वेंशन ऑफ माइग्रेटरी स्पीसीज में भी अपेंडिक्स वन में ये आती है। <clears throat> अगली खबर की तरफ चलते हैं। सो, अगली खबर जो है वो आ तो इंटरनेशनल डोमेन से रही है, पर इंडिया ने एक पुख्ता कदम उठाया है अपने इंडियन नेशनल्स के लिए जो हेटी में रह रहे थे। सो, हेटी जो है वहाँ पे अभी बहुत ज़्यादा वायलेंस चल रहा है, सिविल वॉर जैसी सिचुएशन बनी हुई है। जो वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर थे, अभी इनकम्बेंट तो नहीं बोलेंगे हम, लेकिन हाँ नॉन इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर थे, और उनकी वजह से जो जनता थी वो काफ़ी नाराज़ थी। और वहाँ पे जो कुछ सिविलियन ग्रुप्स हैं जिन्होंने दंगे मचा रखे हैं, शूट आउट्स चल रहे हैं, और डिमांड हो रही थी कि ये जो पीएम है वो रिज़ाइन करें और हम हमारी तरफ से चुनेंगे हमारे प्राइम मिनिस्टर कौन होने चाहिए, प्रेसिडेंट कौन होने चाहिए, और इसके चलते बहुत ज़्यादा वायलेंट सिचुएशन हो रही है। और इसीलिए इंडियन जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री है उन्होंने डिसाइड किया एक ऑपरेशन के तहत बारह इंडियन सिविलियंस को वहाँ से मूव करवाया है पास के कंट्री में, और उसी से रिलेटेड अगली न्यूज़ आ रही है। ठीक है, so India launches operation Indravati. Operation का नाम ध्यान रखना है, operation Indravati. So operation Indravati to evacuate twelve nationals from Haiti to Dominican Republic. अब पहले मैप पे लोकेशन देखो ताकि थोड़ी दिमाग में खबर जाए, है ना। ये देखिए, तो ये आपको साउथ अमेरिका दिख रहा है, ये नॉर्थ अमेरिका दिख रहा है, ये कैरेबियन आइलैंड्स दिख रहे हैं। ठीक है, सो इन्हीं कैरेबियन आइलैंड्स में ये एक पूरा एक आइलैंड दिख रहा है और यहाँ पे दिस इज हेती, ये हेती है। हेती के बिल्कुल पास में आपको डोमिनिकन रिपब्लिक दिख रहा है। सो ये हेती है जहाँ पे बहुत ज़्यादा सिविल अनरेस्ट चल रहा है, बिल्कुल वायलेंट सिचुएशन चली हुई है। पीएम जो बाहर गए थे डोमिनिकन रिपब्लिक में, if I am not mistaken, अपने किसी दौरे के लिए, उनको वापस आने ही नहीं दिया गया, हाईजैक कर लिया गया। यहाँ की जो हेती की पोर्टो प्रिंस सब कैपिटल सिटी और वहाँ पे सबसे बड़ी जो जेल है उसमें शूट आउट वगैरह करके बंदियों को रिलीज करा दिया गया। वो बंदी बाहर घूम रहे हैं और वो सारा वायलेंट सिचुएशन कर रहे हैं। समझ में आ गई? तो ये सिविल अनरेस्ट चल रहा है हेती के अंदर। तो अब इसी के चलते कौन सा ऑपरेशन हमने चलाया? ऑपरेशन इंद्रावती। इंद्रावती। <clears throat> और इसके तहत हमने हमारे लोगों को इवैक्यूएट करके डोमिनिकन रिपब्लिक भेजा है। ये जो वायलेंट अपहीवल है ये पोर्ट प्रिंस जो कैपिटल सिटी है वहाँ पे मेजरली है, अदरवाइज भी है। और जो प्राइम मिनिस्टर है एरियल हेनरी, एरियल हेनरी, इन्होंने बोल दिया है कि ठीक है भैया हम इस्तीफा दे रहे हैं, जैसे ही आप एक ग्रुप बना देते हो जो अगला आ, कौन लीड करेगा देश इसको डिसाइड कर ले, I will resign. और ये ऐसा भी हुआ because जो लास्ट 2021 में आई थिंक प्रेसिडेंट को शूट आउट में मार दिया गया था हेटी के, फिर उन्होंने ही नाम दिया था कि ये प्राइम मिनिस्टर बनने चाहिए मरने से थोड़े टाइम पहले। लेकिन जब से प्राइम मिनिस्टर की पोजीशन पे आए इन्होंने फ्रेश इलेक्शंस वगैरह नहीं करवाए। इन्होंने कहा था मैं पोजीशन पे आके फ्रेश इलेक्शंस करवा दूंगा, पर इनका ये कहना है कि इतना अनरेस्ट चल रहा है मैं इलेक्शंस कैसे करवाऊं, तो इस सब के चलते बहुत ज़्यादा अनरेस्ट की पोजीशन बनी हुई थी। ठीक है, हेटी क्योंकि न्यूज़ में है, हेटी के बारे में देखते हैं। कैरेबियन सी एक तरफ आती है, अटलांटिक ओशन दोनों तरफ आता है और बीच में हेती पड़ता है, ये इसकी लोकेशन है। और ये हिस्पैनियोला पूरा ये आइलैंड है जिसमें ये Hispaniola, this island is there, जिसमें हेती आता है। ऑफिशियल लैंग्वेजेस यहाँ पे फ्रेंच मेजरली चलती है, हेतियन क्रियोल भी चलती है। वर्ल्ड की पहली इंडिपेंडेंट ब्लैक लेड रिपब्लिक थी ये, यानी कि इंडिपेंडेंट घोषित करने वाली खुद को, जहाँ पे ब्लैक पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा थी और लीडिंग रोल में थी, वो सबसे पहली कंट्री हेटी बनी थी। ओके, और कैपिटल पोर्टो प्रिंस है, हेटी गॉड इसकी करेंसी है। ठीक है, चलिए होला मोहल्ला शुरू हो चुका है। होला मोहल्ला एक सिख फेस्टिवल के तौर पे सामने आता है और गुरु गोबिंद सिंह जी ने इसकी शुरुआत की थी, सेवनटीन सेंचुरी से मनाया आ रहा है। होली उत्सव जब हिंदू जो धर्म है उसमें होली त्यौहार जो मनाया जाता है उसके अगले दिन वेरी नेक्स्ट डे मेन जो फेस्टिविटी है होला मोहल्ला की चालू होती है। लेकिन अभी इसका फर्स्ट फेज चालू हो गया है। टोटली थ्री प्लस थ्री डेज में इसको सेलिब्रेट किया जाता है। जो फर्स्ट फेज है थ्री डेज का वो कीरतपुर साहिब में होता है और जो अगला तीन दिन का है जो मेन होला मोहल्ला फेस्टिविटीज़ होती हैं वो आनंदपुर साहिब में होती हैं। ठीक है, तो ये फर्स्ट थ्री डेज की स्टार्ट हो चुकी है। Hola Mohalla begin at historic Gurdwara Patalpuri Sahib in Kiratpur Sahib Punjab. तो पंजाब के कीरतपुर साहिब गुरुद्वारे में पहली जो फेज है फेस्टिविटीज़ की वो चालू हो चुकी है। <clears throat> अब इसके अंदर ना ऐसा नहीं होता कि होली का त्यौहार खेला जाता है, इट इज़ मोर अबाउट आपकी जो वॉरियर टेंडेंसीज हैं, आपकी जो आर्मी टेंडेंसीज हैं उनको दर्शाया जाता है। जो सिख कम्युनिटी के मार्शल आर्ट से रिलेटेड कॉन्ग्रीगेशंस होते हैं, यानी कि एक तरह से आर्मी कैसे कंटिंजेंट में चलती है ना, उस तरह से एक गुरुद्वारे से दूसरे गुरुद्वारे तक जाया जाता है, मार्शल परफॉर्मेंस की जाती है बीच बीच में। तो इस तरह का कुछ जोश का, स्पिरिचुअलिटी का और ऑफ कोर्स सेलिब्रेशन का, पूरी कम्युनिटी को साथ लाने का ये एक पर्व है। ठीक है, सो होला मोहल्ला तीन दिन तक कीरतपुर साहिब में और तीन दिन तक आनंदपुर साहिब में चलेगा। आनंदपुर साहिब वाला मेन होगा जो कि देखो चौबीस से छब्बीस मार्च होगा। ओके, सेवनटीन सेंचुरी से इसको सेलिब्रेट किया जा रहा है। मार्शल आर्ट की जो प्रोवेस है, जो फियर्सनेस है वो इसमें दर्शाई जाती है, स्पिरिचुअलिटी भी आती है, कम्युनल हार्मनी भी साथ आती है। सिख त्यौहार है, हिंदू फेस्टिवल होली के एक दिन बाद से इसके मेन सेलिब्रेशन चालू होते हैं। अब ये जो होला मोहल्ला वर्ड है इसका मीनिंग क्या होता है? इसका मतलब होता है एक तरह से मॉक फाइट, राइट, या फिर अपनी आर्मी की वही कि अपनी आर्मी की प्रोवेस को दिखाना। तो यहाँ पे जो भी मार्शल आर्ट के तरीके हैं, गटका वगैरह यूज़ करके दिखाए जाते हैं। गुरु गोबिंद सिंह जी ने पहला इस तरह का मॉक इवेंट रखा था आनंदपुर साहिब के ही आगे फरवरी 1701 में, और यूजुअली होला मोहल्ला मार्च में ही आता है क्योंकि होली भी मार्च में ही आती है। तो होला मोहल्ला कौन से संप्रदाय या कौन सी कम्युनिटी से जुड़ा हुआ है? सिख कम्युनिटी से जुड़ा हुआ है, मेनली आनंदपुर साहिब में होता है, लेकिन उससे पहले कीरतपुर साहिब में इसका फर्स्ट फेज शुरू हो जाता है। ठीक है जी, ओके, आगे बढ़े। <clears throat> अगली जो खबर आ रही है, अब पंजाब से हम चलते हैं ऊपर जम्मू एंड कश्मीर की तरफ। तो जम्मू एंड कश्मीर को मिलने जा रही है गुड इनफ एनर्जी, मतलब इंडिया की, इंडिया की largest BESS giga factory. India में अभी तक की सबसे बड़ी बीईएसएस गीगा फैक्ट्री कहाँ ओपन होने जा रही है, कहाँ इंस्टॉल होने जा रही है, कहाँ उसके काम शुरू होंगे? जम्मू एंड कश्मीर में होंगे। गुड इनफ जो कंपनी है, गुड इनफ एनर्जी, वो डेवलप करेगी India's largest BESS giga factory Jammu and Kashmir में। अब ये बीईएसएस गीगा फैक्ट्री क्या है ये समझना पड़ेगा। तो जो बैटरीज होती है ना, बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम होता है BESS. Battery energy storage system से रिलेटेड बहुत बड़ी कैपेसिटी, गीगा कैपेसिटी तो मतलब क्या है, 20 गीगावाट हर्ट्ज कैपेसिटी 2026 तक अचीव करेगी ये इतनी बड़ी एक फैक्ट्री। इंडिया की पहली बैटरी स्टोरेज गीगा फैक्ट्री अपने ऑपरेशंस जम्मू एंड कश्मीर में स्टार्ट करेगी, ये अनाउंसमेंट किया गया है। अभी शुरुआत के अंदर इनिशियल कैपेसिटी 7 गीगावाट आवर की होगी, जो कि 2026 तक बढ़ के 20 गीगावाट आवर्स तक पहुंचेगी। और इससे होगा क्या? इससे ये होगा कि 5 million tons of carbon emissions हर साल कट डाउन किए जा सकेंगे। इंडिया अभी इस मुहिम पे है, इंडिया अभी इस विजन पे है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा जो बैटरी स्टोरेज प्रोजेक्ट्स हैं वो इंडिया में लाने हैं ताकि हम ग्रीन एनर्जी सॉल्यूशंस की तरफ बढ़ सकें, और उसके लिए काफ़ी इंसेंटिव्स एंड ऑल अनाउंस कर रखे हैं। 2070 तक हमें जीरो कार्बन एमिशंस तक पहुंचना है, तो ग्रीन एनर्जी सॉल्यूशंस की तरफ मूव करना पड़ेगा, इस तरह के battery storage, energy storage plants की तरफ मूव करना पड़ेगा। उसी के तहत ये न्यूज़ भी आती है। ठीक है, चलो। <coughs> अच्छा, अभी तक मैंने आपसे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं किया ना, एक क्वेश्चन करती हूँ, बताओ। रणजी ट्रॉफी 2024 कौन सी टीम ने जीती, किसको हराया? हाँ बताओ, रणजी ट्रॉफी 2024 जो हुई थी, विनर कौन था, रनर अप टीम कौन सी थी? Right down. चलिए अगली न्यूज़ की तरफ आते हैं। इसरो से जुड़ी हुई न्यूज़ है और हमारी जो स्पेस टेक्नोलॉजी है उसके अंदर एक बहुत बड़ा हमने कदम आगे बढ़ा लिया है, उसका ये प्रमाण है। इंडिया का जो पुष्पक है, ये जो आपको एक लॉन्च व्हीकल लग नहीं रहा होगा लॉन्च व्हीकल है, पर ये है, सो रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल है हमारा, ठीक है, उसका नाम है पुष्पक। तो Pushpak reusable launch vehicle mission हमने सेकंड, अ, जो टेस्टिंग थी इसकी वो सक्सेसफुली पूरी कर ली है और जिसमें हमने फर्स्ट टेस्ट जब किया था उसी के पार्ट्स को यूज़ किया है, रीयूजेबल है ना, तो हमने फर्स्ट टेस्ट किया था, फिर हमने वो सेकंड टेस्ट उसी के पार्ट्स को यूज़ करके किया है और वो भी सक्सेसफुल हो गया है। So ISRO successfully conducts Pushpak reusable landing vehicle landing experiment. इसको लैंडिंग व्हीकल लॉन्च व्हीकल होगा ये, <clears throat> reusable launch vehicle, reusable landing vehicle, कुछ भी बोलिए, लॉन्च भी इसी पे होगा, लैंड भी इसी पे होगा, वापस भी तो आएंगे हम, राइट। सो इसरो ने एक मेजर माइलस्टोन अचीव किया है रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल टेक्नोलॉजी के अंदर। जैसे स्पेस एक्स करता है ना, अपने रॉकेट्स, रीयूजेबल रॉकेट्स, अ, रॉकेट्स वो कैप्सूल्स भेजता है, इसी तरह से इसरो भी तैयारी कर रहा है कि हम भी ऐसे लॉन्च व्हीकल्स बनाएं जिनको हम बार-बार यूज़ कर सकें। और उसमें एक बड़ा कदम आया है R L V L E X. L E X क्या है? लॉन्च एक्सपेरिमेंट जीरो टू, दूसरे नंबर का एक्सपेरिमेंट है ये, जिसका लैंडिंग एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। एरोनॉटिकल टेस्ट रेंज कहाँ है ये? चित्रदुर्ग कर्नाटका के अंदर सक्सेसफुली कंडक्ट किया गया। अब इसमें होता क्या है भाई, इंडियन एयरफोर्स का एक हेलीकॉप्टर है, वो इस लॉन्च व्हीकल को बहुत ऊपर तक लेके गया, करीब साढ़े चार किलोमीटर समथिंग तक ऊपर, और वहां से इसको ड्रॉप किया गया। तो अपने आप ये अपने मनोवर्स करके और लैंडिंग एरिया पे प्रॉपरली आकर के सेफली लैंड कर चुका है। मतलब अगर हम हमारे लॉन्च व्हीकल को लॉन्च करेंगे, लैंडिंग के टाइम वो सेफ लैंड कर जाए, ये हमको बार बार टेस्ट करना था, तो वो सेकेंड टेस्ट हो चुका है। हाई स्पीड लैंडिंग कंडीशंस में भी सक्सेसफुली हम इसको लैंड करवा पाए हैं। तो Pushpak R T D, R L V T D landing ने ऑटोनॉमसली प्रिसीजन के साथ रनवे पे वापस आ चुका है, ऑफ नॉमिनल पोजीशन से, यानी ऊपर जाकर के जब हमने इसको ड्रॉप किया तब, राइट। और इसको हमने रीयूज किया था, पहला एक्सपेरिमेंट हो चुका था, R L V L E X zero one हो चुका था, उसी के बॉडी को, अ, फ्लाइट सिस्टम्स को यूज करके R L V L E X zero two हमने किया है। तो मतलब हम हार्डवेयर फ्लाइट सिस्टम को रीयूज वाली डेमोन्स्ट्रेशन भी सक्सेसफुली दिखा चुके हैं। गॉट it जी। चलें आगे, अगली खबर देखते हैं, वो भी स्पेस की दुनिया से ही है। ISRO, uh, sorry, asteroid named after professor Jayant Murthy of Bengaluru. Professor Jayant Murthy, हमारे हिंदुस्तान के प्रोफेसर जयंत मूर्ति, जो कि बेंगलुरु में प्रोफेसर रह चुके हैं इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स के, और इसके एक्टिंग डायरेक्टर भी रह चुके हैं रिटायर होने से पहले, अब रिटायर हो चुके हैं। इनके नाम पे एक एस्टेरॉइड का नाम रखा गया है, ठीक है। तो ये एक बड़ी उपलब्धि है ऑफ कोर्स। और क्यों रखा गया इनका नाम उस एस्टेरॉइड के नाम पे? बिकॉज इन्होंने एक टीम में वर्क किया था, नासा की एक टीम थी, NASA new horizon science team. तो वो टीम वर्क कर रही थी अल्ट्रावायलेट बैकग्राउंड रेडिएशंस जो भी स्पेस में होते हैं, यूनिवर्स में होते हैं, उनकी स्टडी कर रही थी। तो इनका जो कंट्रीब्यूशन था उस वर्क में, उसके चलते इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने प्रोफेसर जयंत मूर्ति जी के नाम पे एक एस्टेरॉइड का नाम रखा है। ये जो एस्टेरॉइड अभी नया नहीं खोजा गया, ये 2005 में डिस्कवर कर लिया गया था, ठीक है। 2005 के अंदर आ, किसने डिस्कवर किया था? एम डब्ल्यू बी ने डिस्कवर किया था। इनका नाम रटने की जरूरत नहीं है, बस ये ध्यान रखिएगा तब उस एस्ट्रॉइड का नाम ये रख दिया गया था। जब कोई एस्ट्रॉइड ढूंढा जाता है, खुद डिस्कवर किया जाता है, तो उसका एक बार टेम्प्रेरी नेम दे दिया जाता है। अब बहुत सारे ऐसे एस्ट्रॉइड्स का प्रॉपर फॉर्मल नेम रखा जा रहा है, तो इस एस्ट्रॉइड का प्रॉपर नेम क्या रखा गया? 215884 जयंत मूर्ति। तो ये एस्ट्रॉइड का नेम है, किसके नाम पे पड़ा है? प्रोफेसर जयंत मूर्ति, जो कि Indian Institute of Astrophysics Bengaluru में प्रोफेसर रह चुके हैं। गॉट इट जी। चलिए अगली खबर के लिए चलते हैं। स्पोर्ट्स की दुनिया में टेबल टेनिस से न्यूज़ आ रही है। काफ़ी टाइम बाद टेबल टेनिस की न्यूज़ आई है। सो ये कौन है? ये है साथियान ज्ञानसेखरन। तो साथियान ज्ञानसेखरन जी इंडिया के हैं और इन्होंने मेंस सिंगल खिताब अपने नाम किया है at world table tennis feeder Beirut tournament Lebanon के अंदर। वर्ल्ड टेबल टेनिस फीडर में पहली बार किसी भारतीय ने एक इंडिविजुअल इवेंट में गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। तो कोई सिंगल इवेंट हमने जीता हो, ये पहली बार हुआ है world table tennis feeder tournament में, पूरी सीरीज में। So India Sathiyan Gnanasekaran clinches men's single title at world table tennis feeder, और ये कहाँ हुआ? लेबनान बेरट के अंदर हुआ, ठीक है। और इन्होंने हराया किसको? इंडियन ही थे जिनको हराया, मानव विकास ठक्कर जी को। मानव विकास ठक्कर तीन इवेंट्स में फाइनल में पहुंचे पर जीत नहीं पाए, और फर्स्ट एवर बन गए साथियां Indian to win a men's single title, men's single title जीतने वाले पहले व्यक्ति in W T T feeder series event. इसी के साथ साथ हमारा जो मिक्स्ड डबल टीम थी वो भी अपनी कैटेगरी के अंदर जीत के आई है, दिया चिताले और मनुष शाह उसके अंदर विनर्स रहे हैं, ठीक है जी। तो साथियां, साथिया, हम्म, तो साथियां नाम में है लेकिन ये टेबल टेनिस में सिंगल मेन सिंगल इवेंट जीत करके आए, ठीक। चलिए <clears throat> अगली खबर के लिए अब हम चलते हैं इंटरनेशनली। और हमने थोड़े दिन पहले न्यूज़ पढ़ी थी कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने प्रपोज किया है, यानी अपनी तरफ से एक प्रपोजल रखा है यूनाइटेड नेशन में कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे एक रेजोल्यूशन आना चाहिए। याद है कि डेवलप्ड कंट्रीज और डेवलपिंग कंट्रीज दोनों ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को अच्छे कामों के लिए यूज़ कर पाएँ और सेफ सिक्योर होना चाहिए। तो ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने पहल की थी इस रेजोल्यूशन की। यूनाइटेड नेशन ने अप्रूव कर दिया है इस रेजोल्यूशन को और पूरी मेजॉरिटी के साथ, सभी की सहमति के साथ, all members have given their consent to it. तो United Nation approves its first resolution on artificial intelligence. और इसके मेन पॉइंट्स क्या हैं? मेन पॉइंट्स अभी इतने ही आए हैं कि जितने भी नेशन हैं वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ कर सके, ह्यूमन राइट्स के तहत, मतलब किसी की राइट्स वायलेट नहीं होनी चाहिए, सेफ तरीके से, सिक्योर तरीके से, ट्रस्टवर्दी तरीके से सब इसको यूज़ करेंगे। और कभी भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे कोई बात होनी होगी तो सभी कंट्रीज़ को टेबल पे बिठाया जाएगा, यानी इन पार्टी किया जाएगा। और जो गैप है, डिजिटल डिवाइड होता है डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज़ का, उसको भी दूर किया जाएगा। यानी सबके पास अपॉर्चुनिटीज़ हो, संसाधन हो, इंफ्रास्ट्रक्चर हो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को सेफली यूज़ करने का, ठीक है। चलिए फिर अगली खबर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से ही रिलेटेड आ रही है, लेकिन टेनेसी कौन सी जगह से आ रही है ये देखिए, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, इसमें एक स्टेट है टेनेसी, राइट। तो Tennessee has become the first state to protect musicians and other artists against AI. Artificial intelligence के अंदर बहुत ज़्यादा काउंटर, मतलब आपकी, आपकी चीज़ें लेकर के और उसके अंदर बहुत कुछ मिक्सिंग कर दी जाएगी, ओरिजिनल से बहुत मिलता जुलता लेकिन बहुत डिफरेंट बनाया जा सकता है, राइट। सो, डीप फेक्स भी बन जाते हैं और आपके, uh, चीज़ों को बहुत इजीली कॉपी किया जा सकता है, एनहांस किया जा सकता है। तो Tennessee has just become the first state to protect musicians and artist against AI. कैसे? इन्होंने ये, uh, एक बिल साइन, मतलब एक, एक, अ, अप्रूवल कर दिया है, यहाँ के गवर्नर ने साइन ऑफ कर दिया एक लेजिस्लेशन पे, एक कानून बना दिया है। AI tools can not replicate an artist's voice without their consent. मतलब आप कोई भी एआई टूल यूज़ कर रहे हो, किसी भी आर्टिस्ट का जो वर्क है, वो वॉइस है, वो आप यूज़ करके उसके ऊपर काम नहीं कर सकते हो विदाउट that artist consent. ये एक लेजिस्लेशन टेनेसी के गवर्नर बिल ली ने साइन कर दिया है। तो टेनेसी पहला स्टेट बन जाता है यूएस के अंदर है ये, जिसने ऐसा कुछ लॉ लेकर के आए हैं। ये फर्स्ट जुलाई से एप्लीकेबल हो जाएगा। यूएस स्टेट है, इसकी कैपिटल है नैशविल। Got it? चलो <clears throat> आखिरी खबर, if I am not wrong, yes, इसके बाद हम रिवीजन क्वेश्चन पे मूव करेंगे। US, UK and Australia, A UK US, जिसको ऑकस भी कहा जाता है, ए से Australia, UK and US. So US, UK, Australia entered agreement to build Australia's SSN AUKUS submarines. देखिए जो ऑकस ग्रुप है ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएस का, ये एक ट्राइलेटरल, अ, एक, एक तरह से अग्रीमेंट है इन तीनों देशों का कि हम आपस में कोऑर्डिनेशन करेंगे, डिफेंस मिलिट्री में भी, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में भी, एक, एक, अ, एक दूसरे तीसरे के इकोनॉमिक बूस्ट के अंदर भी। और उसी के तहत इन्होंने अब अनाउंस किया है, ऑस्ट्रेलिया की एएससी कंपनी है और UK based BAE systems company है, ये दोनों मिल करके एसएसएन ऑकस सबमरीन्स बनाएँगी। किसके लिए? ऑस्ट्रेलिया के लिए। तो ये अग्रीमेंट का एक मेन हिस्सा ये था, जो ऑकस, अ, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है ना, एयू, अ, ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएस की, इनका एक मेन एम ये है कि हमें ऑस्ट्रेलिया, अ, को कह तो नहीं सकते हैं, लेकिन अंडरलाइनिंग यही है कि न्यूक्लियर, अ, पावर से लेस करना है, ठीक है। कह क्यों नहीं सकते हैं? Because non nuclear non proliferation treaty Australia ने साइन कर रखी है, जिसके तहत वो न्यूक्लियर पावर का इस्तेमाल मिलिट्री एरियाज में नहीं कर सकता, ठीक है। लेकिन अगर आप देखेंगे ऑस्ट्रेलिया, यूके, यूएस की ये जो स्ट्रेटेजिक अलायंस है, इसका अंडरलाइनिंग पॉइंट ही ये है कि जो पैसिफिक ओशन वाला जो हिस्सा है ऑस्ट्रेलिया वाला, वहाँ पे भी हम हमारे स्ट्रॉन्ग बेसेस रखें।
और उसके लिए यूके और यूएस क्या कर रहे हैं, न्यूक्लियर पावर्ड मिसाइल, मिसाइल नहीं सॉरी, सबमरीन्स बना रहे हैं और वो कहाँ पे दी जाएंगी, ऑस्ट्रेलिया को दी जाएंगी। गॉट इट। तो आ तो गया न्यूक्लियर कैपेबिलिटी, लेकिन फिर भी ये तीनों देश कहते हैं कि नहीं, हम इसका इस्तेमाल मिलिट्री में नहीं करेंगे, हम तो न्यूक्लियर एनर्जी के क्षेत्र में कर रहे हैं, लेकिन सबमरीन में कौन सी एनर्जी? तो ये एक बहुत बड़ा सवाल बन के सामने आ जाता है कि आप ये जो न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी है आप इसको वायलेट कर रहे हो इस ऑकस के थ्रू। ठीक है, तो जो बच्चे सिविल्स की तैयारी कर रहे हैं ना, इस ऑकस को थोड़ा अच्छे से पढ़ लीजिएगा। तो अभी न्यूज़ ये है कि ऑस्ट्रेलिया की एएससी और यूके बेस्ड बीएई सिस्टम है जिन्होंने एसएसएन ऑकस सबमरीन्स बिल्ड करेंगे, ये ये ऐसा अनाउंस फिक्स हो गई हैं ये दो कंपनीज और वो रॉयल ऑस्ट्रेलियन नेवी को दी जाएंगी। ये जो एसएसएन ऑकस सबमरीन्स हैं इनमें इंटेलिजेंस होगी, सर्वेलेंस कर सकती हैं, अंडर सी वॉरफेयर में काम आ सकती हैं, ठीक है, और ऑफकोर्स ये न्यूक्लियर केपेबल होंगी, न्यूक्लियर केपेबल होंगी और इसीलिए न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी को कॉन्ट्रडिक्ट करती हुई है। ऑकस की शुरुआत कब हुई थी? 2021 के अंदर हुई थी। ट्राइलेटरल सिक्योरिटी पार्टनरशिप है, तो Australia, UK, US, Indo Pacific region जो है वहां पे अपना और दबदबा बनाने के लिए इन तीन देशों का ये संघ साथ में आया और इससे ऑस्ट्रेलिया को न्यूक्लियर पावर्ड अटैक सबमरीन्स देने की बात कही गई है। बस यही बात है कि अच्छा चलो मुझे बता दो, क्या India nuclear non proliferation treaty का सिग्नेटरी है? क्या हमने एनपीटी साइन कर रखी है? बताइए। ठीक है, चलिए write down in the comment section. ये सारा डिस्कशन हम अगला जब भी मिलेंगे ना पोस्ट होली तब करेंगे। बड़े रिवीजन क्वेश्चन की तरफ ये हो गया आज का सेशन खत्म। सो, मैंने ऑलरेडी अनाउंसमेंट कर दिया है, कल संडे है, कल डेली सीए नहीं आएगा, कल वीकली सेशन आएंगे दोनों, एक पायल मैम लेंगी और सात बजे वाला हम चार बजे डालेंगे जो आफरीन मैम लेंगी बैंकिंग स्टूडेंट्स का। ठीक है, मंडे को कोई सेशन नहीं होगा, ट्यूसडे को हम वापस मिलेंगे डेली सीए के अंदर। ठीक है, चलिए <coughs> जिन बच्चों को नहीं पता टेलीग्राम पे वीकली क्विज भी होती है, तो कल आपकी वीकली क्विज भी आएगी। और जिनको ये भी नहीं पता कि SSC का जनरल अवेयरनेस प्रोग्राम चल रहा है, कोर्स चल रहा है parcham ऐप पे, तो वो भी चेकआउट कर लीजिए। अगर आप SSC के अंडर में कोई भी एग्जाम दे रहे हो और अपनी जनरल अवेयरनेस तैयार करनी है, एक ही जगह से करनी है, दस जगह नहीं जाना पड़े, history, geography, polity, economy, science, static GK सब कुछ तैयार हो जाए, गो फॉर दिस कोर्स. ये आपको parcham ऐप पे मिल जाएगा। सारे ये जो मैंने सब्जेक्ट्स के नाम बताए इंडिविजुअल भी मिल जाएंगे, पूरा जीए भी मिल जाएगा। इसका इंट्रोडक्टरी वीडियो देख लीजिएगा, फ्री लेक्चर्स दिए हुए हैं देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन पढ़ लीजिएगा, फिर भी डाउट है तो प्लीज़ कॉन्टैक्ट टीम, तब बाय कीजिएगा। अच्छा, होली का डिस्काउंट चालू हो जाएगा, आई थिंक आज इवनिंग से चालू हो जाएगा, हैवी डिस्काउंट है। अगर कुछ भी बाय करना है, very good time for you to utilise it. Static GK जो है इस पूरे कोर्स में वो मैंने डील कर रखा है, आप चेकआउट कर सकते हो।
चलो जी, पहला क्वेश्चन आपकी नजर ये रहा, आंसर कीजिए। What is the name of the operation launched by India to evacuate its national from Haiti to Dominican Republic? Haiti में जो अनरेस्ट चल रहा है उसके चलते एक ऑपरेशन लॉन्च किया हमने to evacuate our people and move them to Dominican Republic. उस ऑपरेशन का नाम क्या है? चीरफाड़ वाला ऑपरेशन नहीं है। कौन सा ऑपरेशन था? ऑपरेशन इंद्रावती, जिसके तहत लोगों को निकाल के दूसरे कंट्री भेजा गया। Who won the men's single title at WTT Feeder Beirut tournament in Lebanon? किसने जीता ये और पहले भारतीय बन गए हैं ये टाइटल जीतने वाले? आंसर होगा साथियान ज्ञानसेकरन। ये जी एन ए एन लिखते हैं पर है ज्ञानसेकरन। इन विच स्टेट और UT will India's first battery energy storage giga factory be located? कहाँ पे ऑपरेशंस चालू होंगे भारत की पहली battery, uh, battery energy storage giga factory के? जम्मू एंड कश्मीर। बिल्कुल सही है, पढ़ने के बाद सब सिंपल लगता है। Yes, okay, next. What is the theme of World Meteorological Day 2024? World Meteorological Day हमने देखा, मौसम वाला, हाँ, तो उसका थीम क्या था बताओ? फोर फ्रंट लाइन पे कुछ था ना, देखो at the front line of climate action. देखो अगर आपको सिर्फ कीवर्ड भी याद है ना तो भी आंसर तक पहुंच जाओगे, पूरा रटने की जरूरत नहीं होती है। प्रीवियस डेज के कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। Who has been appointed as next ambassador to of India to Russia? India के अगले राजदूत एम्बेसडर रशिया के लिए किनका नाम आगे आया था, किनको अपॉइंट किया गया है? रशिया। विनय करे हथ जोड़, याद है क्या कुछ कि रशिया यूक्रेन को जाने दो भाई, ऐसा कुछ याद किया था? विनय कुमार, यस। तो छोटी छोटी ट्रिक टेक्निक काम कर जाती है, लगाते रहा करो जहां जरूरत पड़े, ओवर मत यूज करना। Which Indian state annually observes Pakhala Diwas? Pakhala Diwas कौन से राज्य में, भारतीय राज्य में मनाया जाता है और अभी हाल ही में ट्वेंटियथ मार्च को हमने ऑब्जर्व किया था। पंख चाहिए उड़ने के लिए, किसी स्टूडेंट ने कमेंट सेक्शन में लिखा था ओडिशा, ओडिशा में पखला दिवस मनाया जाता है। Consider the following statement regarding World Happiness Report 2024। ठीक है भाई, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2024 के रिगार्डिंग कुछ स्टेटमेंट है, आपको बतानी है। नॉट करेक्ट, नॉट करेक्ट, गलत कौन सी है, है ना। It is published on United Nation International Day of Happiness, ये तो सही है भाई। कब आता है इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस? लिखो तारीख, लिखो जल्दी से। इंडिया का रैंक 126 था, बारह बटे छः हमारी बत्तीस है, हाँ बिल्कुल सही थी। Afghanistan remain at the bottom, बिल्कुल सही है, तीनों सही है, कोई रॉन्ग है? नो, तो ये हो जाएगा क्योंकि कोई भी रॉन्ग नहीं है। <clears throat> What is the name of the cyclone storm that recently affected Australia's northern territory? हमने देखा था कि ऑस्ट्रेलिया की नॉर्दर्न टेरिटरी में रिसेंटली uh, एक साइक्लोन ने, ट्रॉपिकल साइक्लोन ने हिट किया है, उसका नाम क्या है? मेगन, साइक्लोन मेगन, मैंने कहा था ना मेगन मार्कल के नाम से भी मिलता जुलता है, ठीक है मेगन।
Where was the first squadron, the 451 Aviation Squadron, established by Indian Navy, Indian, Indian Army, sorry, Indian Army ने हाल ही, हाल ही में 451 एविएशन स्क्वाड्रन तैनात किया है, रेडी किया है। अपाचे हेलीकॉप्टर्स हमने खरीदे हैं यूएस से, वो आएँगे और उनके लिए स्क्वाड्रन हमने रेडी किया है। तो ये स्क्वाड्रन कहाँ रेडी किया गया है, एस्टैब्लिश किया गया है, वो आपसे पूछा जा रहा है। आंसर है जोधपुर। और जो अपाचे एयरक्राफ्ट हैं वो उतर, हेलीकॉप्टर्स हैं वो उतरेंगे कहाँ? वो हिंडौन एयरबेस गाजियाबाद यूपी में उतरेंगे और फिर जोधपुर से जो टीम है उनको ऑपरेट करेगी। ये आपका Question of the Day है, what is the name of highest civilian award of Bhutan? हाल ही में हमारे प्रधानमंत्री जी को मिला है, पर उस अवार्ड का नाम क्या है जो कि हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है भूटान का। तो ये हो गया आज का सेशन कंप्लीट, ये पूरा हफ्ता कंप्लीट हो गया है। जाते जाते आप लोगों के लिए एक अच्छा सा थॉट दे देते हैं। So people romanticize their plans. हाँ, प्लान्स बहुत रोमांटिसाइज होते हैं ना कि अरे भाई कहाँ घूमने चलेंगे, ये भी प्लान होता है, चलो चलो गोवा चलते हैं, ये भी होता है प्लान। और एक ये भी प्लान होता है, अच्छा सा बढ़िया सा टाइम टेबल बना लेते हैं, कलरफुल शीट लाते हैं, रंग बिरंगे पेन से टाइम टेबल बना के दीवार पे लगाते हैं। एक ये भी प्लान होता है, बहुत अच्छी डायरी चाहिए, प्लानर चाहिए, उसमें लिखेंगे हम। तो people romanticize their plans a lot, हाँ, बट ड्रेड दी एग्जीक्यूशन। लेकिन जब बारी आती है उनको एग्जीक्यूट करने की, वहाँ टायर में से हवा <laughs> निकलती हुई दिख जाती है। Why? Because execution is often more challenging. ख्याली पुलाव बनाना, ख्याली पुलाव भी आ, कई केसेस में नहीं होता, कई बार हम एक्चुअली बहुत अच्छे प्लान्स बनाते हैं, लेकिन जब आप धरातल पे आते हैं, जब आप उनके एग्जीक्यूशन पे आते हैं, तब आपको रियलिटी स्ट्राइक करती है। आपने लिख दिया अच्छा मैं दिन में दस घंटे पढ़ाई करूंगा, इसके बाद ये, इसके बाद ये, इसके बाद ये। जब रियलिटी में आते हैं अरे नहीं हो पा रही है भाई, बीच में मुझे थोड़ा ब्रेक भी चाहिए, मुझे गाना भी सुनना है, मुझे फ्रेंड के साथ कॉफ़ी पे भी जाना है, मुझे थोड़ी नींद भी आ रही है, मेरा सिर भी दुख रहा है। सो एग्जीक्यूशन से हम डरने लग जाते हैं। आगे क्या कहा जा रहा है, the magic you are looking for is in the work you are avoiding. मैं ये नहीं कह रही हूँ मैजिक गोवा जाने में है, नहीं, मैजिक क्योंकि हम स्टूडेंट लाइफ की बात कर रहे हैं, मैजिक ऑफ कोर्स गोवा जाने में भी है, लेकिन मैजिक इसमें भी है कि आप जो प्लान बना रहे हो वो एक तरफ और प्लान को एग्जीक्यूट कर रहे हो वो दूसरी तरफ। जिस दिन आपका प्लान एग्जीक्यूट हो जाता है, आपके अंदर इतना ज़्यादा किक स्टार्ट फ्यूल होता है फॉर अनदर डेज विक्ट्री होता है ना, छोटी विक्ट्री से इतनी खुशी मिलती है कि अगली विक्ट्री पे पहुंचते हैं। जिस दिन एक टिक लग जाता है वन टू डू पे, बहुत अच्छा फील होता है। सो, इसके लिए, लेकिन इसके लिए ये इनकम्प्लीट है, इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपकी प्लानिंग सही होनी चाहिए। अंडर प्लान करोगे अपने पोटेंशियल को प्रॉपरली यूटिलाइज नहीं कर पाओगे। दिन में आपने जो टास्क लिखे हैं वो आप बहुत जल्दी कर लेते हो, आपने पूरा दिन वेस्ट कर दिया। फिर ओवर अगर आप अपनी कैपेसिटी से ज़्यादा चीज़ें प्लान पे लिख दोगे तो कभी भी मीट आउट नहीं कर पाओगे और डिमोटिवेटेड ही रहोगे, अरे मेरा तो टू डू ही नहीं खत्म होता है, right. So it is very important कि आप प्लानिंग बहुत अच्छे से कीजिए और प्लानिंग में इतना मत डूबिए, उसको इतना रोमांटिसाइज मत कीजिए कि एग्जीक्यूशन पे ही आपका टाइम कट डाउन हो जाए। So plan well and execute better, right. This is the thought for today. अब हम मिलेंगे ट्यूसडे को। Wishing you all a very very happy Holi. अच्छे से पूजा करते हैं तो पूजा कीजिए, मनाते हैं तो मनाइए, नहीं मनाते हैं तो घर में खुशी से रहिए, गुजिया खाइए, बनती है तो, नहीं बनती है तो जो खाना खाते हैं खाइए, पर जो भी है खुश रहिए। मिलेंगे जल्दी ही। Take good care of yourself, bye bye.